ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। और अब हमारे इस बुलेटिन में खास मुलाकात सेगमेंट में आज हमारे बीच में खास मेहमान मौजूद हैं A I C C के सचिव और रायपुर पश्चिम सीट से विधायक, कांग्रेस पार्टी के युवा चेहरे Vikas Upadhyay जी। उपाध्याय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। दो हज़ार अठारह में बम्पर जीत मिली थी कांग्रेस पार्टी को Vikas Upadhyay जी, और एक बड़े चेहरे को हराकर आपने जीत हासिल की थी।
नमस्कार।
अब ऐसे में एक बार फिर से दो हज़ार तेईस की रणनीति पर काम शुरू हो गया है। इस बीच भानुप्रतापपुर में एक उपचुनाव भी सामने है, चार उपचुनाव पहले जीत चुके हैं और इस बार यहां पर सहानुभूति वोट हासिल करने की कोशिश भी है, चूंकि सावित्री मंडावी को मैदान में उतारा है। ओवरऑल किस तरह से देख रहे हैं अब तक की रणनीति को और किस तरह का रोडमैप आगे दो हज़ार तेईस के लिए?
देखिए व्यास जी, जिस प्रकार से कांग्रेस पार्टी ने इस इसके पहले का जो चुनाव लड़ा, मैं समझता हूं पंद्रह साल हमारी सरकार नहीं थी और इन तीन टर्म में हम लोगों ने जनता की लड़ाई के के साथ जनता का साथ दिया और जमीन की लड़ाई सड़क से लेकर सदन तक हमारे नेताओं ने उनके हक और अधिकार की लड़ाई लड़ी और उसका नतीजा ये हुआ कि बहुमत से भी ज्यादा सीट पर हम लोग चुनाव जीत कर आए हैं।
जी। जी।
उसके बाद नगर निगम के चुनाव, जिला पंचायत के चुनाव, उसके बाद बाई इलेक्शन, इन सभी चुनाव में आप देखिए कांग्रेस को बढ़त मिली है और कांग्रेस बहुमत में हर जगह रही है। कांग्रेस कांग्रेस पार्टी आम जनता के साथ खड़ी रहती है और मैं समझता हूं इसका फायदा भी हमको मिलता है। और लगातार चार साल में Chhattisgarh की भूपेश बघेल जी की सरकार जिस प्रकार के जनहित के काम कर रही है, जिस प्रकार जनता से जुड़ी चीजों पर बात कर रही है, मैं समझता हूं उसका फायदा हमको आने वाले विधानसभा चुनाव में भी मिलेगा और आने वाले लोकसभा चुनाव में भी इसका फायदा हमको मिलने वाला है।
संघ प्रमुख मोहन भागवत लगातार बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं, खासतौर पर छत्तीसगढ़ के संदर्भ में। हाल फिलहाल में उनका लगातार दूसरा दौरा था और अभी इस वक्त वो सरगुजा में मौजूद भी हैं। क्या इसको एक चुनौती के रूप में देख रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं राजनीतिक जमीन तैयार करने की कोशिश भी उनके लेवल पर हो रही है। उनके इस दौरे को किस तरह से देखते हैं?
देखिए व्यास जी, कभी भी किसी भी हम अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदी को कभी भी हमको कमजोर नहीं समझना चाहिए। हम अपनी मेहनत करें, हम अपनी लकीर को लंबा करें, हम कितना लोगों के साथ जुड़ाव होगा, कितने लोगों के साथ जुड़ी चीजों को करेंगे, उस पर हमारा विश्वास होना चाहिए और हम लोग कांग्रेस पार्टी उसी पर काम करती है। मैं समझता हूं प्रदेश के मुख्यमंत्री लगातार पिछले कई महीनों से बैठका के माध्यम से अलग अलग विधानसभाओं में जा रहे हैं, विकास कार्यों की समीक्षा कर रहे हैं, किस प्रकार जो का जो योजनाएं जनता के लिए लाई जा रही है उस योजनाओं का लाभ नीचे तक जा रहा है कि नहीं जा रहा है, सरकारी अधिकारी, सर, सरकारी कर्मचारी या जनप्रतिनिधि उस योजना को एक आखिरी आदमी तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसकी शुरुआत तो हम लोगों ने कर दी। विपक्षी पार्टी या अन्य दल के लोगों का काम, वो अपने काम को अपने तरीके से करना चाहते हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि जिस प्रकार से छत्तीसगढ़ के अंदर एक वातावरण बना हुआ है, छत्तीसगढ़ के अंदर एक माहौल जो बना हुआ है, उसको तोड़ने में वो कामयाब नहीं रह पाएंगे।
रायपुर पश्चिम सीट की बात करें, दो हज़ार तेरह के विधानसभा चुनाव में बहुत कम मार्जिन से आप चुनाव हारे थे और दो हज़ार अठारह में उसकी कसर आपने पूरी कर दी। एक बार फिर से इसी चुनाव इसी सीट से कहीं ना कहीं आप किस्मत आजमाएंगे, ये तय माना जा रहा है। और चूंकि मैंने आर एस एस का जिक्र किया, रायपुर पश्चिम में आर एस एस का अलग तरह का दबदबा रहा है। यहां पर लगातार अलग तरह की चीजें होती रही हैं आर एस एस को लेकर भी। इसको किस तरह से चुनौती के रूप में देखते हैं और दो हज़ार तेईस को लेकर यहां पर क्या रणनीति?
व्यास जी, चुनौती तो जनता के विश्वास पर खरा खरे उतरने की है।
हम्म
जो विश्वास देखकर जनता ने मुझको बहुमत दिया, मुझको मत दिया, मुझको चुनाव जितवाया, उस पर मैं कितना खरा उतरता हूं, इस इस भी इसकी बात होनी चाहिए। हम जनता मेरे कार्यों से कितनी सेटिस्फाई है, कितनी आ, आ, उनको सेटिस्फेक्शन मिलता है, उस पर बात होना चाहिए।
हम्म
इस, इस विधानसभा में पैंतीस साल से कांग्रेस का विधायक नहीं था और पैंतीस साल भारतीय जनता पार्टी के विधायक इस क्षेत्र में रहे हैं और उन लोगों के कार्य के बाद आपको मौका जनता ने दिया।
हम्म
पहले दो हज़ार तेरह का मैं चुनाव लड़ा, कुछ नंबर वोट से मैं चुनाव हारा था, लेकिन उसके बाद हो सकता है उस समय मेरी कुछ कमियां रही होगी जिसकी वजह से मैं चुनाव नहीं जीत पाया, लेकिन उसके बाद जो चुनाव हुआ उसमें जनता ने मुझ पर विश्वास किया और हम हर समय हर संभव मदद करने के लिए तैयार हैं। ये चार साल का समय हो गया, इस चार साल में कोरोना का दो साल का बहुत भयावह पीरियड हमारे सामने आया, बहुत भयानक स्थिति हमारे सामने आई, भयावह स्थिति हमारे सामने उत्पन्न हुई। उसको भी लेकर हम लोगों ने अपने घर में बैठकर काम नहीं किया। हम जनता के बीच में अपनी जान को जोखिम में डालकर, चाहे कोरोना कोरोना के पेशेंट को हॉस्पिटल में एडमिट कराने की बात हो, चाहे उसके घर में सैनिटाइजेशन सैनिटेशन की बात हो, चाहे सैनिटाइजर करने की बात हो, चाहे उसको दवाई पहुंचाने से लेकर राशन पहुंचाने से लेकर, मैं तो इस बात को भी कहूंगा कि Chhattisgarh की सरकार ने जो अलग अलग प्रांतों से पैदल चलकर अपने अपने प्रांत, अपने गृह जिले में जाने वाले चौदह लाख मजदूरों को, मेरे विधानसभा क्षेत्र का वो का स्पेस है, वो सेंटर है, जहां से हम लोगों ने चौदह लाख मजदूरों को उनके गृह जिले भेजने का काम किया।
जी जी
तो हम लोगों ने उस समय भी अपने आप को हम अपने आप को रोक नहीं पाए, क्योंकि जनता से जुड़ाव है, जनता मदद की जनता मदद की अपेक्षा रखती है, जनता चाहती कि इस समय जो कठिन समय था उस समय हमारे साथ खड़े रहे।
तो कुल मिलाकर विकास जी आप ये कह रहे हैं कि जनता के बीच में काम किया है और जनता जनता उस उस हिसाब से परफॉर्मेंस तय करेगी। और चूंकि एक लगातार कांग्रेस के पार्टी के भीतर एक सर्वे का भी जिक्र लगातार होता है और उस सर्वे में कई सारे विधायकों के परफॉर्मेंस जो है वो चिंताजनक हैं, खास तौर पर जो पहली बार चुनकर आए विधायक हैं।
बिल्कुल।
आप भी पहली बार चुनकर आए हैं, अपने काम को आप क्या आकलन कर रहे हैं? जनता के बीच में आपको भी जाना है, किस तरह का आकलन कर रहे हैं?
देखिए व्यास जी, मैंने आपको पहले भी कहा मेरे आकलन करने से कुछ नहीं होगा। आकलन तो जिसको करना है जो जनता है, और जनता के बीच में अगर मैं रहूंगा, जनता के साथ काम करूंगा, उनके उनके विकास कार्यों पर जो उनसे मूलभूत जो मूलभूत समस्याएं उन पर अगर मैं कुछ बात करके काम करूंगा तो मैं उनके साथ रहूंगा। नहीं तो आप सर्वे भी कराएंगे, अच्छा काम नहीं करूंगा तो सर्वे में जीरो आएगा, और अच्छा काम कर, कर, किया होगा, मैं एक्टिव होऊंगा तो जरूर मेरा सर्वे भी अच्छा आया होगा।
हम्म अच्छा, चूंकि संसदीय सचिव आप हैं और गृह विभाग की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी आपके पास में है, भारतीय जनता पार्टी इस वक्त महिलाओं के खिलाफ बढ़ते अपराध को लेकर कहीं ना कहीं एक मुद्दा बनाने की कोशिश में है। बिलासपुर में महतारी हुंकार रैली का आयोजन किया गया, स्मृति ईरानी को यहां पर लाया गया, सरकार पर जमकर निशाना साधा गया। किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए व्यास जी, भारतीय जनता पार्टी के पास में कोई मुद्दा नहीं है। इन चार सालों में जब कांग्रेस की सरकार बनी थी, अगर छह महीने बाद भारतीय जनता पार्टी सड़क पर जनता की बात जन, क्योंकि अब मैंने आपको पहले भी कहा कोई मुद्दा ही नहीं है। अब क्यों चूंकि जन, जब जनता को जनप्रतिनिधि और नेताओं पर विश्वास था, उनकी जरूरत थी, तब तो भारतीय जनता पार्टी का एक भी नेता घर से निकला नहीं। कोरोना का दो साल जब लोग गुहार लगा रहे थे, लोग मदद की अपेक्षा रख रहे थे, मदद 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 मांग रहे थे, उस समय तो भारतीय जनता पार्टी का नेता घर में बैठ के हाथ में बैनर पकड़ के एक घर में बैठ के अपना आंदोलन कर रहा था, घर से बाहर नहीं निकलते थे। भारतीय जनता पार्टी के चेहरे को जनता पहचान चुकी है। अब एक साल भारतीय जनता पार्टी ये ढकोसला कर रही है, ये नाटक करने का प्रयास कर रही है, क्योंकि चुनाव में जाना है, चुनाव लड़ना है, तो चुनाव लड़ना है तो लोगों को कैसे मिसगाइड किया जाए, लोगों को कैसे दिग्भ्रमित किया जाए। सरकार लगातार इस प्रदेश के लिए काम कर रही है, इस प्रदेश के जनहित के मुद्दों को काम कर रही है, संतुलित सरकार चल रही है, कोई बोलने वाला व्यक्ति नहीं है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी अपने बड़े बड़े नेताओं को अलग अलग जगह, कहीं स्मृति ईरानी आ रही है, कहीं भागवत साहब आ रहे हैं, कहीं उनकी पुरंदेश्वरी देवी जी कुछ बोल देती हैं, कहीं अनंत कुमार जी कुछ बोल देते हैं। तो ये सब जो स्थितियां बनी हैं, ये सिर्फ प्रोपोगंडा भारतीय जनता पार्टी खड़ा करना चाहती है, एक परसेप्शन बनाना चाहती है।
तो भारतीय जनता पार्टी सिर्फ प्रोपेगेंडा बना बना रही है, ये ये आप कह रहे हैं।
लेकिन इस सरकार, कांग्रेस की सरकार का,
मैं चूंकि राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में भी आपसे बात करना चाहूंगा, चूंकि तो हमारे कार्यक्रम का नाम है तेईस में प्रदेश चौबीस में देश, चौबीस में देश के चुनाव की तैयारियां भी चल रही हैं। अब चूंकि आप ए आई सी सी के सचिव हैं, उस लिहाज से देश भर में आपको भी घूमने का मौका मिल रहा है। इस वक्त जो एक बड़े बदलाव से कांग्रेस पार्टी गुजरी, एक नए राष्ट्रीय अध्यक्ष मिले हैं, क्या दो हज़ार चौबीस में नैया पार हो पाएगी, जीत दिला पाने में कामयाब हो पाएंगे, पहचान वापस मिल पाएगी, किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए व्यास जी, मैंने पहले भी कहा, जनता के बीच में जाकर लड़ाई लड़नी पड़ती है, जनता के मुद्दों पर बात करनी पड़ती है। जो जनता के मुद्दों पर बात करेगा, जो उनके साथ खड़े रहेगा, वही चुनाव में परचम हासिल करेगा। भारतीय जनता पार्टी ने आठ साल पहले जिन बातों को लेकर लोकसभा चुनाव लड़ा था, जिन बातों को लेकर लोकसभा की सरकार बनी है, जिन बातों को लेकर नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं, वो बात तो सब झूठ हो गई।
जी
उन्होंने पंद्रह पंद्रह लाख रुपया सबके अकाउंट में आएगा, सबको रोजगार मिलेगा, भारत देश वहां यहाँ जाएगा वहां जाएगा, और छप्पन इंच की छाती की बात उन्होंने की थी, ये सब चीज हो गई फेल। अब जनता को इस बात का समझ इस बात को समझ में आ गई कि महंगाई, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, ये तमाम चीज और जितनी बड़ी बड़ी चीजें हैं जो सरकारी उपक्रम है, सरकारी संस्थाएं हैं, उनको बेचने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
जी
भारतीय जनता पार्टी एक ग्रुप बनाकर चाहती कि इस देश को चलाना, लेकिन मैं समझता हूं जनता जागरूक है और जिस प्रकार से खड़गे जी अध्यक्ष बने, एक अनुभवी व्यक्ति हैं, मुख्य सेंट्रल में मिनिस्टर रहे हैं, कई दफा विधायक रहे हैं, कई दफा सांसद रहे हैं, पार्लियामेंट में भी उन्होंने एक अच्छी भूमिका अदा की।
तो उनके अनुभव का फायदा आपको मिलेगा, आप ये कह रहे हैं। एक एक फाइनल सवाल आपसे जरूर करना चाहूंगा, चूंकि आपने छात्र जीवन से ही अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की, आप एन एस यू आई से भी जुड़े रहे, आप युवक कांग्रेस से भी जुड़े रहे, अब आप कांग्रेस से ए आई सी सी ए आई सी सी में सचिव का पद संभाल रहे हैं।
बिल बिल्कुल सौ परसेंट।
लिहाजा दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस किस तरह से आगे चलने वाले हैं, अपने आप की भूमिका किस तरह से देख रहे हैं, चूंकि आप युवा हैं, युवाओं की कितनी महत्वपूर्ण भूमिका?
देखिए, जिस प्रकार से व्यास जी आज राहुल गांधी जी तीन हजार सैंतीस सौ किलोमीटर सैंतीस सौ किलोमीटर से भी ज्यादा की पदयात्रा कर रहे हैं। मुद्दा भारत को जोड़ने का है, भारत को जोड़ने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है? आज जिस प्रकार से आठ सालों में भाई से भाई को, जाति से जाति को, धर्म से धर्म को लड़ाने का काम वर्तमान की सरकार कर रही है, आज देश को एक ऐसे नेतृत्व की जरूरत है जो देश को एकजुट एक साथ में रखे।
जी
आज राहुल गांधी जी देश की पदयात्रा कर देश में पदयात्रा कर रहे हैं और जो एक माहौल, एक वातावरण बन रहा है, वो आप देखिए कहीं छुप नहीं रहा है। और मैं समझता हूं कि कोई आदमी तो आवाज उठाने वाला होना, अभी आज केंद्र सरकार के सामने जो आवाज उठाता है, ई डी, I D, C B I, चाहे अलग अलग राजनीतिक दल के लोग हों, चाहे मीडिया हो, चाहे प्रोफेशनल लोग हों, आप देखिए किस प्रकार से दबाव की राजनीति की जा रही है।
जी
मैं समझता हूं आने वाले दिनों में एक एक ब्लूप्रिंट तो तैयार हो रहा है जो ऐसी डिक्टेटरशिप, जो हिटलर शाही डिक्टेटरशिप लीडरशिप चलाने वाले लोग हैं, उनके खिलाफ में एक वातावरण।
हाँ, तो इसका फायदा क्या दो हज़ार तेईस चौबीस में मिलेगा? संक्षेप में बताइएगा, मेरे पास समय की थोड़ी कमी है। जी, तेईस चौबीस में फायदा मिलेगा?
बिल्कुल बिल्कुल व्यास जी, दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस में बिल्कुल दो हज़ार तेईस में छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनेगी और दो हज़ार चौबीस में ज्यादा से ज्यादा लोग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यहां से चुनाव जीत के जाएंगे।
ठीक है जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया Vikas Upadhyay जी तमाम विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। तो इस वक्त छत्तीसगढ़ कांग्रेस से एक प्रमुख युवा चेहरा, संसदीय सचिव की भूमिका निभा रहे विधायक हैं और साथ ही ए आई सी सी में राष्ट्रीय सचिव की भूमिका निभा रहे Vikas Upadhyay. तो कह रहे हैं दो हज़ार तेईस में भी कांग्रेस की जीत होगी और चौबीस में भी यहां से संख्या सांसदों की बढ़ेगी। इंतजार रहेगा आपको भी और हमको भी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।